हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को न्यू बॉर्न बेबी के लिए फलिया बनाना बताऊंगी बहुत ही इजी तरीके से, और उसमें गोटा पट्टी किस तरह से लगाना है, इसको किस तरह से बनाना है, किस तरह से इसकी नाप लेनी है, सारा कुछ। तो देखिए, कपड़े को मैंने अपने हिसाब से लिया है, न्यू बॉर्न बेबी के हिसाब से। तो लंबाई चौड़ाई मैंने अपने हिसाब से रखी है। एक साइड से लंबाई बाईस इंच है और एक साइड से इक्कीस इंच है। आप थोड़े से बड़े बेबी के लिए बनाना चाहते हो तो इसकी लंबाई चौड़ाई दोनों आप बढ़ा सकते हैं। कपड़े को मैंने डबल लिया है और सेम साइज़ से मैंने एक और कपड़ा लिया है, यानी कि लंबाई चौड़ाई मैंने सेम साइज़ से लिया है, जिसको हमें अंदर की साइड यूज़ करना है। आप चाहें तो इसके अंदर कपड़ा यूज़ कर सकती हैं, चाहे तो फोम यूज़ कर सकती हैं, लेकिन मैं इसमें दोनों चीज़ यूज़ करूँगी। तो देखिए, मैंने कपड़े की लंबाई चौड़ाई सेम नाप से मैंने कट कर ली है। इसको हमें अंदर की साइड रख करके सिलाई करना होगा। तो सबसे पहले इस तरह से आपको नाप करके दिखा देती हूँ कि लंबाई चौड़ाई मैंने सेम रखी है। अब इस कपड़े को हमें हटा देना है। देखिए, कपड़ा मैंने इसका भी डबल लिया है। आप चाहे तो कपड़े की लेयर बढ़ा सकती हैं। और कपड़े को इस तरह से हमें इस वाले कपड़े को खोल लेना है और इसी के अंदर हमें इस वाले कपड़े को लगा लेना है, यहाँ पर सेट कर लेना है अच्छे से। चारों तरफ से हमें अच्छे से सेट कर लेना है। देखिए, ये कपड़ा हमारा टू पार्ट में है और एक पार्ट हमारा नीचे वाला कपड़ा है, ऊपर से एक पार्ट ये जाएगा तो ये चार पार्ट इसका हो जाएगा। तो इसके अंदर हमें फोम भी यूज़ करना है। तो देख सकती हैं कि बहुत मोटा नहीं हुआ है, ये चार पार्ट में ठीक है, लेकिन अगर आपको मोटी बनाना हो तो एक आध पार्ट और आप बढ़ा सकती हैं कपड़े का। वैसे मुझे फ़ोम यूज़ करना है तो इसलिए मैंने कपड़े की लेयर कम रखी है। फ़ोम हमारा साइज़ में छोटा था तो मैंने इसकी छोटी छोटी पीस ली है। आप अगर एक साइज़ का पूरा बड़ी साइज़ का यूज़ करें तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, पर मेरे पास था नहीं तो मैंने ये छोटा वाला यूज़ कर लिया है। तो इसको देखिए, मैंने इस तरह से पीस में लिया है। इसको हमें इस तरह से रख रख के सेट करना होगा। तो जितनी भी पीस आएगी हम इस तरह से रख करके इसको सेट कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने फ़ोम को रख करके सेट कर लिया है। ये फ़ोम हमारा जॉइंट में है तो इसको हमें बचा करके सिलाई लगानी होगी, वरना इधर उधर हट जाएगा। तो पहले हम कपड़े को यहाँ से इस तरह से रख करके अच्छी से सेट कर लेंगे। देखिए, ये हमारा थोड़ा सा और मोटा हो गया है। तो इस तरह से हमारा चार लेयर कपड़े का है और एक लेयर हमारी फ़ोम की है। तो अब इसको फ़ोम हमारा जॉइंट में है तो इसको हमें सिलाई लगा करके सेट करना होगा ताकि हमें मशीन पे सिलाई लगाने में दिक्कत ना हो। तो मैंने बड़ी सी सुई में धागा डाल लिया है और इस सुई धागे की हेल्प से हम बीच में बड़े बड़े टाके लगाएंगे, जिससे हमारा फ़ोम एक जगह बना रहे।
तो पहले यहाँ से हम टाके लगाना शुरू करेंगे बीच से। बहुत बड़े बड़े टाके लगाना है, बस सिलाई लगाने में इजी रहे इसलिए। अगर आपका फोम एक पार्ट में होगा यानी कि पीसेस में नहीं होगा तो आप सिलाई ना लगाएँ, टाके ना लगाएँ तो भी चलेगा, डायरेक्ट मशीन से सिलाई कर सकती हैं। तो इस तरह से हम चारों तरफ से बड़े बड़े टाके लगाएंगे। एक साइड से तो मैंने लगा लिया है। अब इसी तरह से हम सुई में और धागा डालेंगे और चारों तरफ हम टाके लगा लेंगे। फिर बीच से एक और क्रॉस हम इस साइड से लगा लेंगे। तो देखिए मैंने चारों तरफ से टाके लगा लिए हैं, इसकी सिलाई मैंने अच्छी से कर ली है। अब इस पर हमें मशीन की सिलाई करनी है, तो आप जो भी स्टाइल में चाहें इस पर सिलाई लगा सकती हैं। चाहे तो इस तरह से तिरछा लगा लें सिलाई, चाहे तो इस तरह से कर लें, या आप सीधी सीधी सिलाई भी लगा सकती हैं, आप अपनी पसंद के हिसाब से लगा लें। तो यहाँ से पहले हम सिलाई लगा, निशान लगाना स्टार्ट करेंगे। तीन तीन इंच की दूरी पे इस तरह से निशान लगा लेना है। मैंने रफली निशान लगाया है। इस निशान को हम सिलाई करते समय बहुत सीधी सी सिलाई करेंगे। देखिए मैंने निशान को थोड़ा सा तिरछा लगा दिया है, तो इसको हम ये प्रिंट के हिसाब से हम सीधी सीधी सिलाई लगा लेंगे। तो एक साइड से मैंने सीधा निशान लगा दिया है। अब यहाँ से हमें इस तरह से तिरछा निशान लगाना होगा। आप चाहें तो इस साइड से भी सीधा निशान लगा देंगी तो ये चौकोर शेप में बन के आएगा, या चाहे तो इस तरह से आप बना सकती हैं, आप अपनी पसंद से कोई भी स्टाइल बना सकती हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने सिलाई लगा करके इसको फिल कर लिया है। ये पूरी तरह से मैंने सिलाई लगा करके इसको कंप्लीट कर लिया है। अब बारी है इसके चारों तरफ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने की, क्योंकि हमें चारों तरफ से बराबर कट करने के बाद ही गोटा पट्टी लगाना होता है। तो पहले हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। एक साइड से मैंने कपड़े को कट कर दिया है। अब दूसरी साइड से भी हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। एक साइड से हमारा कपड़ा बंद है और एक साइड से पूरा किनारी है उसकी सीधी सीधा है, उधर से हमें कट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये दो साइड से हमें कपड़े को बराबर कट करना था, तो मैंने इसे कट कर दिया है। अब गोटे के लिए कपड़ा लेंगे, तो गोटे के लिए ये मैंने कपड़ा लिया है। इस गोटे को मैंने पन्हे की लंबाई में इसकी तीन पीस कट की है और चौड़ाई मैंने इसकी ली है ढाई इंच। तो इस तरह से मैंने गोटे की चौड़ाई रखी है ढाई इंच। ये सिलाई के बाद एक इंच में तैयार होगा। तो सबसे पहले इसकी सिलाई किस तरह से करनी है, तो यहाँ से हम इसकी नाप लेंगे। इस तरह से हम टाइटली नापेंगे और यहाँ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कट कर देंगे। ये कपड़ा कट करने के बाद इस पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए सबसे पहले सिलाई लगा लेते हैं। सिलाई हमारी लग चुकी है, देख सकती हैं कि इस तरह से मैंने गोटे को ज्वाइंट कर दिया है। अब दूसरी साइड से हमें गोटा लगाना है, तो ये वाला जो गोटा मैंने लगाया है इसको हम दूसरी पट्टी मैंने ली है, इसको यहाँ से हम नापेंगे। ये जो गोटा मैंने सिलाई की है इसको हम सीधा कर देंगे, इस तरह से खोल लेंगे। इसको खोलने के बाद यहाँ से हम इसकी नाप लेंगे यहाँ तक, और नापने के बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसे हम कट कर देंगे।
अच्छी से नाप लेंगे और नाप लेके जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसे कट कर देंगे। कट करने के बाद इस पर भी हम एक सिलाई लगा लेंगे। सिलाई से ज्वाइंट कर लेंगे इसे, गोटे को खोल करके ही इस तरह से। देखिए मैंने इसी तरह से सिलाई लगाई है जिस तरह से मैंने दिखाया था आपको। तो हमारा ये वाला गोटा खुला हुआ है और इसको भी मैंने उसी तरह से खोल लिया है, आप देख सकती हैं। अब तीसरी साइड का गोटा भी हमें ज्वाइंट करना है, तो सेम तरीके से इसकी भी नाप लेनी है और सेम तरीके से सिलाई करनी है। इस गोटे को हम इस तरह से खोलेंगे और यहाँ से कपड़े को रखेंगे, यहाँ तक हम टाइटली नाप लेंगे और जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसे कट कर देंगे। कट करने के बाद इसे हम एक सिलाई से स्टिच कर लेंगे। तो देखिए मैंने तीन साइड गोटे को ज्वाइंट कर दिया है। अब बारी है चौथे साइड की। तो देख सकती हैं कि तीनों साइड से हमें गोटे को सिलाई करने के बाद ये पूरी तरह से खुल गया है। इस तरह से चौथी साइड से भी हमें यहाँ से गोटे को नाप लेना होगा और सिलाई करनी होगी। तो सबसे पहले दोनों साइड के गोटे को हम इस तरह से खोल लेंगे और यहाँ से हम इसकी नाप लेंगे। नाप लेने के बाद यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर देंगे। कट करने के बाद इसे भी एक सिलाई से ज्वाइंट कर देंगे। तो देखिए मैंने चारों साइड के गोटे को सिलाई कर दिया है। तो इस तरह से सिलाई करने के बाद अब आपको समझ नहीं आएगा कि किस तरह से ये गोटा बनेगा। तो चलिए मैं आपको इसको मशीन पे सिलाई करके दिखाऊंगी कि किस तरह से इसकी सिलाई शुरू करनी है। तो पहले हम यहाँ से कपड़े को फोल्ड करके यहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए मैंने कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर लिया है और यहाँ से मैंने मशीन पर लगा दिया है। कभी भी कोने के पास से आपको सिलाई नहीं शुरू करनी है, हमेशा यहाँ बीच से ही गोटे की सिलाई शुरू करनी होती है। तो सिलाई करते करते देखिए हमने कोने के पास अब सिलाई करनी है, तो यहाँ से हमें सेम तरीके से गोटे को फोल्ड करना होगा जिस तरह से हमें सिलाई करनी है। उसके बाद ये जो कोना है इसको हम यहाँ से इस तरह से फोल्ड कर देंगे अंदर की साइड और इस तरह से इसको फोल्ड करके इस पर हम सिलाई लगा देंगे और घुमाते हुए कोने पर भी सिलाई लगा लेंगे। फिर वापस से हम इस साइड घुमा के सिलाई लगाएंगे और फिर इस साइड से हम गोटे की सेम तरीके से सिलाई लगाएंगे। जिस तरीके से गोटे की सिलाई की जाती है सीधी नॉर्मल, तो यहाँ से हम उसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे। अब बारी है दूसरे कोने की। तो देखिए दूसरे कोने पर भी हमें सेम उसी तरीके से सिलाई करना है। उसी तरीके से हम गोटे को फोल्ड कर लेंगे और ये जो कोना वाला कपड़ा है इसको हम अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और इस पर हम कोने पर भी सिलाई लगाएंगे। जिस तरह से मैंने पहले वाले कोने को बनाया है ठीक उसी तरीके से इसकी भी सिलाई लगा लेंगे। वापस से हम मशीन को इस तरह इस साइड घुमाएंगे और फिर यहाँ से भी हम गोटे की सिलाई लगा लेंगे। फिर हम तीसरे कोने पे जाएंगे बनाने के लिए, तो यहाँ से पहले हम सिलाई लगाएंगे। अब ये देखिए तीसरा वाला कोना हमारा आ गया है, तो सेम तरीके से हम फोल्ड करेंगे गोटे को और यहाँ से कोने को अंदर फोल्ड करेंगे और उसी तरीके से हम इसकी भी सिलाई लगाएंगे।
तो इस तरीके से मैंने तीन कोना बना लिया है। अब चौथे कोने की बारी है, तो लीजिए यह ये वाला गोटा भी हमें सेम तरीके से सिलाई करना है। अब चलते हैं चौथे वाले कोने के पास। तो ये बारी आ गई है चौथे कोने की और लास्ट वाले की। तो देखिए यहाँ से हमारा गोटा फिनिश हो जाएगा। तो इस तरह से हम इसे सेट कर लेंगे अच्छे से और फिर कोने को भी हम अच्छे से सेट करेंगे और इसको हम अच्छी से सिलाई कर लेंगे। उम्मीद है कि ये वीडियो देखने के बाद आपको गोटा लगाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आप इजीली गोटा लगा लेंगी। तो इस तरह से आप देख सकती हैं कि हमारी पूरी गोटा पट्टी लग के तैयार है, यानी कि मैंने फलिया बनाने का पूरा तरीका आपको डिटेल से बता दिया है कि आप बहुत ही इजीली घर पे इस तरह की फलियाँ बना सकती हैं। तो आप अब करीब से इसको देख सकती हैं कि हमारे फलिए का कोना यानी कि गोटा पट्टी किस तरह से मैंने बनाया है। बहुत ही इजीली बन जाता है और बहुत ही फ्रेश बन के तैयार होता है। उम्मीद है कि आज की गोटा पट्टी की वीडियो और फलिया की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो LIKE करें, SHARE करें, हमारे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।